अस्सलाम स्टूडेंट्स, आज हमने मैथ्स की एक्सरसाइज नंबर 4.4 स्टार्ट करनी है, जिसमें हमने दो इंटीजर्स को मल्टीप्लाई करना सीखना कि वो मल्टीप्लाई कैसे होते हैं। ठीक हो गया बेटा, इसमें एक्सरसाइज नंबर 4.4 इसमें हम इससे पहले दो चीज़ें सीखते हैं साइंस के वाले। साइन कहते हैं जो प्लस या माइनस को, जो थ्री या फोर के पीछे लगा होता है। ये बात, ये दो रूल हैं कि अगर लाइक साइंस हो, लाइक साइंस का मतलब है एक जैसे साइंस हो, यानी कि अगर ये प्लस टू मल्टीप्लाई होगा प्लस थ्री से, तो जो एक जैसे साइन होगा उनका आंसर भी प्लस आएगा। जो सेम साइंस होंगे उनका आंसर क्या आएगा, प्लस आएगा। तो ये थ्री टू ज़ार सिक्स। लेकिन अगर ये ऐसे हो minus two multiply minus three, तब भी आंसर इसका प्लस ही आएगा। तो ये बात याद रखनी है कि जो साइंस एक जैसे हो, सेम हो, बिल्कुल एक जैसे साइंस हो, जैसे यहाँ पर ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, तो आंसर भी प्लस आएगा। ये माइनस है, ये माइनस है, तब भी आंसर प्लस आएगा। ये बस बात याद रखनी है। एक ये रूल है और एक ये रूल है। इसके, इसको अगर हम उल्टा कर दें, ये तो थे ना जो सेम सेम साइंस थे, अब हम वो वाले रूल करते हैं जो जिसमें सेम साइंस नहीं होंगे। जैसे यहाँ पे प्लस आ जाए मल्टीप्लाई, यहाँ पे माइनस आ जाए, तो जब सेम साइंस नहीं होंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। अगर सेम साइंस होंगे तो आंसर हमेशा पॉजिटिव यानी प्लस में आएगा। अगर अलग अलग साइंस होंगे तो हमारा आंसर माइनस में आएगा यानी कि नेगेटिव आएगा। जैसे अगर माइनस पहले आ जाए तब भी हमारा आंसर माइनस में आएगा। ये बस दो चीज़ें याद रखने वाली हैं। इसमें अगर सेम साइंस हैं और वो मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो हमारा आंसर हमेशा प्लस में आएगा। अगर चेंज साइंस हैं, डिफरेंट साइंस हैं, अगर ये डिफरेंट साइंस हैं तो हमारा आंसर हमेशा नेगेटिव में आएगा। बस ये दो चीज़ें आज हमने पढ़नी है। इसका Question No 1 स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज नंबर 4.4 का पहला क्वेश्चन है हमारे पास, plus six multiply minus three, और आगे उसने ये ब्लॉक छोड़ दिया कि इसको हमने सॉल्व करके बताना है कि ये किस तरह सॉल्व होगा। तो हम देखते हैं, अभी हमने पढ़ा था कि अगर साइन डिफरेंट हो तो हमारा आंसर हमेशा माइनस में आता है। इसका मतलब इसका हम डायरेक्टली आंसर क्या लिख सकते हैं, ये वाला प्लस है और ये माइनस है, चेंज है तो हमारा आंसर क्या आएगा, माइनस, और आगे हम वैसे खुद से ब्रैकेट लगा के लिख देंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, सिक्स मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आ जाएगा, सिक्स थ्री ज़ार एटीन। इसका मतलब हमारा आंसर क्या आएगा, माइनस एटीन। तो ये हमारे पास का आंसर आ गया। इस तरह से इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। इसका एक और क्वेश्चन करते हैं, जैसे हाँ जी दूसरा क्वेश्चन है। दूसरे क्वेश्चन में वो क्या कहता है कि हमारे पास है माइनस नाइन मल्टीप्लाई ब्लॉक छोड़ दिया उसने, और इसमें उसने हमें आंसर दे दिया पहले से ही और एक नंबर दे दिया, दूसरा नंबर हमने खुद से फाइंड करना है कि हमारा आंसर क्या होगा। अच्छा, जिसके पीछे जैसे ये एटी वन है, इसके पीछे कोई साइन नहीं लगा हुआ, तो जिसके पीछे कोई साइन नहीं लगा होता उसके पीछे हमेशा प्लस का साइन होता है। इसका मतलब ये प्लस कैसे आया होगा, यहाँ पे तो माइनस है। तो अभी हमने पढ़ा था कि दो साइन जब सेम हो, दोनों एक जैसे साइन हो, तो हमारा आंसर हमेशा प्लस में आता है। इसका मतलब यहाँ पे कोई भी नंबर आए उसके साथ साइन कौन सा आएगा, माइनस का आएगा। ठीक हो गया, इसको भी सही तरह करके लिखते हैं, माइनस। अब हमने देखना है नाइन को किससे मल्टीप्लाई करें कि हमारा आंसर एट्टी वन आए। तो नाइन को अगर हम मल्टीप्लाई करें एट से तो ये तो सीधा सीधा ही हो जाएगा, बल्कि ये तो डायरेक्ट ही आ रहा है नाइन के टेबल से, नाइन नाइन ज़ार एट्टी वन। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। तो अगर हम इसको सॉल्व करें इस वाले को, तभी हम देखते हैं कि क्या आता है। तो माइनस नाइन इन दोनों में से माइनस माइनस है, minus nine multiply minus nine, minus को जब माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों साइन एक जैसे हैं, तो हमारा आंसर किसमें आएगा, प्लस में, और नाइन नाइन ज़ार एट्टी वन। तो इस तरह से हमारा आंसर प्लस एट्टी वन आ गया। ठीक हो गया बेटे। इसके बाद इसके क्वेश्चन नंबर हम करते हैं ये सेवन वाला।
सेवन वाले में लिखा हुआ है minus multiply minus equal to block छोड़ दिया उसने। अब अभी हमने पढ़ा था, ये तो बिल्कुल से पहले वाले सवाल आ गया जब मैं समझा रहा था कि दो साइंस जब एक जैसे होते हैं तो हमारा आंसर हमेशा प्लस में आता है, हमारा आंसर हमेशा प्लस में आता है। ये इसका आंसर है। और अगर अगला वाला देखें वो क्या कहता है, प्लस मल्टीप्लाई माइनस, तो बताएं इसका आंसर क्या होगा। अब ऊपर वाले में हम देख सकते हैं कि दोनों साइंस एक जैसे थे तो हमारा आंसर प्लस आ गया, इसमें साइन चेंज है तो हमारा आंसर माइनस आएगा। ठीक हो गया बेटे। इसके बाद इसका एक और क्वेश्चन करते हैं, इसमें हमें और पता चल जाएगा कि ये किस तरह से होगा। ये भी हो गया, ये एक फोर वाला, इसमें हमें उसने पहले ही ब्लॉक दे दिया। जी बेटा ये वाला क्वेश्चन है, इसमें हम देख सकते हैं कि ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन के साथ कोई साइन नहीं लिखा हुआ तो उसके साथ कौन सा साइन आएगा, प्लस का साइन आएगा। ये तो पहले से अंडरस्टूड बात है कि इसके साथ कोई साइन ना लिखा हो उसके साथ हमेशा प्लस का साइन होता है। अब यहाँ पे प्लस इलेवन लिखा हुआ है, इसका मतलब यहाँ पर कौन सा साइन आएगा कि यहाँ पर प्लस आए। तो अभी हमने पढ़ा था जब दोनों साइंस एक जैसे हों तो हमारा आंसर प्लस आता है। तो यहाँ पर हमारा क्या आंसर आएगा, प्लस आएगा, क्योंकि प्लस प्लस दोनों सेम है तो आंसर भी प्लस आ गया। अब इस इलेवन को किससे मल्टीप्लाई करें कि हमारा आंसर वन ट्वेंटी वन आए। हम इलेवन को टेन से करके देखते हैं, zero zero one one zero one one zero, ये नहीं आ रहा, ये छोटा आ रहा है। इलेवन को इलेवन से करके देखते हैं, वन वन ज़ा वन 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 ज़ा वन, ये भी वन करेंगे वन टू वन, इसका मतलब इलेवन को अगर हम इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, वन ट्वेंटी वन आएगा। इसका मतलब हमारा यहाँ पे क्या आएगा, प्लस इलेवन, या इलेवन को इलेवन से मल्टीप्लाई करने, सिर्फ ये बॉक्स फिल करने थे। इस तरह बेटा आपने बाकी क्वेश्चंस को भी खुद ही सॉल्व करना है। मैं उन लोगों का होमवर्क लिख देता हूँ। Exercise number 4.4, question number 1 के जितने भी रिमेनिंग पार्ट्स हैं।
वो आप लोगों ने होमवर्क करने।